दोस्तो गुरू मोर्निंग हमारी यूटूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है दोस्तो अगर आप लोगों ने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब जरू करिए और बैल आइकेन पर किलिक करके नोटिफिकेशन को उन करिए ताके हम जो भी वीडियो अप सुदर्ण चूरन है जो कि जोर्ग में बुखार में इनफेक्षण डिजीज में काम आता है वाइरल इंफेक्ष्ण डिजीज दो होते हैं बुखार जैसी जुखाम खासी आधि में इसका यूज क्या जाता है तो दोस्तो अन्यासर और कई सारे हर्भ इसके अंदर डाले करता हूं गिलोई तुलसी असोगंदा और आप देख सकते हैं कितने सारे यहां पर इसके अंदर पूरी लिष्ट यहां पर बनी हुई है कि आप शुरू से लाज तक देख सकते हैं तो कापी सारे अब इसका मैं बेनीफिट आपको बताता हूं किसका बेनीफिट आखिर किस तरह से काम करती है जियां दोस्तों देखिए जितने भी तरह के बुखार हैं बुखार बोडी के अंदर आता है उसका में रीजन होता है कि आपके सरीर के अंदर कोई ने कोई वाइरस बैक्टीरिया ने परवेश बोडी के अंदर कर लिया है उस वकत आपका जो इम्यून सिस्टम है वो जब वाइरस आपकी बोडी में पहुचेगा तब आपका इम्यून सिस्टम बुखार यानि कि सरीर का तापमान को बढ़ा देगा और सरीर का तापमान जब बढ़ता है तो वाइरस जो होता है वो मर जाता है बैक्टिरिया जो होता है वो मर जाता है और जीटता है वो हमारा इम्यून सिस्टम हमारा जीट जाता है और हम उस पे वाइरस पे विजय पा लेते हैं और फिर हम स्वास्थ हो जाते हैं दुखार यानि बोडी टंपरेचर हमारा फिर से डाउन चला जाता है लेकिन कई बार कुछ ऐसे वाइरस हमारी बोडी के अंदर प्रवेस कर जाते हैं मच्रो के द्वारा जैसा कि मलेरिया हो गया, जो हमारे रोगों से लडने की सिस्टम को जिसको पर्ति-रोदक परति-रोदक शंपता, इम्युन सिस्टम कहते हैं उसमें भारी पढ़ता है वो वारिस अब होगा क्या हमारी बोडी का तापमान बढ़ाएगा इम्यून सिस्टम तो उस वाइरस को खतम करने के लिए बट हमारा इम्यून सिस्टम उसको खतम नहीं कर पाएगा अब खतम नहीं कर पाएगा तो वो फिर से परियास करेगा और body temperature 104 तक भी जाता है 104 तक भी जाता है पहले वो कम करता है लेकिन फिर ज़्यादा बढ़ा देता है क्योंकि वाइरस जितना बढ़ा वाइरस उतना ज़्यादा बुखा है तो ये चीज होती है तो temperature उतना ज़्यादा होगा अब दिक्कत यहां आती है कि टंप्रेचर बढ़ता है लेकिन वाइरस नहीं मर पाता और इम्यून सिस्टम हमारा धीर धीरे कमजोर होने लगता है उसके बाद हमको कुछ एंटिबाइटिक की जरूत पढ़ती है ऐलोपैटिक में या पर कोई और मेडिशन की जरूत पढ़ती है जो उस वाइरस से लड़के हमें बचाए लेकिन यहां पर मैं आयरवेद की बात कर रहा हूं एलोपैटिक की कापी सारे नुक्सान होते हैं तो यहां पर मैं आपके लिए यह चूरन लेके हैं जो कि बैदना जैसे ब्रांड का है मा सुदरसंग चूरन इसका नाम है दोस् गिलोई जिए दोस्तों गिलोई बहुती पावरफुल ताकतवर चीज है इम्यून सिस्टम इसमें जितनी भी चीज़ें डली हुई है तुलसी गिलोई असवगंदा और भी सारी जितनी भी सके अंदर चीजे जितनी भी ज्यादा सारी सके अंदर जड़ी बूटिया है वो क बहुत अगर हम लेंगे बुखार वमारे डाउन नहीं आरहा है जिसका मतलब वमारे इम्यून सिस्टम काम नहीं कर पारा उसैं से लड़ रहा है कमजोर हो एलपैतिक दवाई के बारे में वर्णन करता हूं यहां पर मैं कोई साइड इफेक्ट ना हो और आपकी इम्यून वह वाइरस को तो मारती है बट आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत नहीं करती बट यहां पर जो मैं आपके लिए जो बैदनात का मा सुदर्शन चूरन लेके आया हूं यह इम्यून सिस्टम को ताकत देता है यह वाइरस को नहीं मारता आपके इम्यून सिस्टम को इतना ताकत वर बना देता है कि खुद वाइरस को खतम करते और आप उस बुखार से उस वाइरस अगर वाइरस मर गया इम्यून सिस्टम से तो फिर बुखार एटोमेटिकली धीरे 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 डाउन आने लगता है दोस्तों बुखार का जो पैरस्टमोल है या कोई अधर दवाई है उसका हमें तब यूज करना चाह यह जब किसी भी परकार की दवा से बोड़ी का टमप्रेचर बहुत जद एक तो बढ़ गया हो और सभी दवाई फेल हो जाएं तब दोस्तों आपको डेंगू की प्रोब्लम है चिकन गुनिया की प्रोब्लम है डेकि डेंगू एक बहुत खतरनाक बिमारी है बहुत जल्द प्लेट भी डालनी पड़ती है बट अगर आपको डेंगू है आपका इलाज चल रहा है लोपैतिक तो उसके साथ साथ अगर इस चूरण का यूज करेंगे तो आपको काफी लाब होगा आपका इम्यून सिस्टम काफी हो मजबूत होगा क्योंकि डेंगू के अंदर लेना चाहिए यह नहीं कि आपको किसी ओस्डी के चक्कर भी पढ़ना चाहिए आपको खुद ट्रीटमेट नहीं करना डेंगू के केस में बट आपको अगर कोई अधर बुखार आ गया है मोसम के कारण यह वाइरल इंफेक्शन है वाइरल बुखार है या कोई अधर प्रो अपने देखा होगा जो डैंगू का मरीज होता है उसका ट्रीटमेंट कंप्लीट हो जाता है उसके बाद विश्चारा आता है तो उस साथ में उसको देना चाहिए तो जितने भी तरह के बुखार है खासी जु खाम जो की वायरस की बैक्टीरिया क्सी की वज़े से होते हैं उसमें इस बहुत अच्छा काम करेगा और फिर बुखार ही क्यों जब आपका इम्यूनशिस्टम मजबूत होगा तो सभी बीमारी को रिकरण कर लेकि आपकी बोडी ठीक है तो बहुत अच्छा काम करता है गिलोय का काम ही है जो कि इसका में हट इसमें डाला गया है गिलोय का काम ही है कि अपके इम्यून सिस्टम कितना ताकत वर बना दें कि सभी रोगों से लड़े देखिए इम्यून सिस्टम पे ही बात होती है वही सभी बिमारियों से लड़ता है चाहे फिर बुखार हो खासी हो जुखाम हो या पिर किसी तरह की एलर्जी हो किसी भी तरह का संकर्मन हो तो दोस्तों यह चूरन बहुत अच्छा है कापी सारे हरे इसमें डाले गए मैंने दिखाया था कि इतनी लंबी लिश्ट है कि अगर मैं बोलने लगूं तो मेरी वीडियो काफी लंबी हो जाए तो सब्सक्राइब करें लोग बुखार को गलत समझते हैं लेकिन बुखार एक नैचुरल चीज होती तरीका होता वाइरस से वाइरस को खतम करने का तो इस पर लिखा हुआ देखिए जटिल बुखार बार बार आने वाले ज्वर में और कब जियत में उप्योंगी दवा लेने के बाद भी चड़ता है तो डॉक्टर की सला से ले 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 तो इस पर डोज की बातरव यहां पर लिखी गई है थिरी टू सिक्स ग्राम विद वाटर ठीक है तो पाने के साथ आप ले सकते हैं तीन से छे ग्राम लिख रखा है तो आप इसका एक सही डोज आप तैय कर सकते ह अपने उमर के इसाब से उमर कम है तो कम ले ले प्रोब्लम कम है तो प्रोब्लम ज्यादा है तो छे ग्राम ले ले तो वह आपके बुखार के उपर भी डिपेंड करता है ठीक है दोस्तो तो ताजा पानी के साथ इसे आप ले सकते हैं दिन में दो बार तीन बार ले सकते है कोई साइड इफेक्ट इसके नहीं है यह इम्यून सिस्टम को मजबूत करेगा खीक है दोस्तो तो इसे किसी भी मेडिकल स्टोर से आप खरी सकते हैं अगर अमाजोन पर यह अवलेबल होगा तो वीडियो के डिस्क्रेप्शन में लिंक लगा दूगा अमाजोन से वहां से भी से ओनलाइन खरी सकते हैं खीक है दोस्तो तो आज की वीडियो काफी लंबी हो गई है तो आज की वीडियो बस इतना ही वीडियो